नमस्कार and I welcome you all to study IQ। मैं हूं prashant dhawan. नाउ यहाँ पे आप लोग देख पाओगे हाल ही में एक वीडियो सामने आई है यूएसए से, जिसको देखकर पूरी दुनिया शॉक्ड है कि ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में हुआ है। एक बार को लग रहा है कि ऐसा कुछ कह लीजिए किसी कमजोर अफ्रीकन कंट्री में या फिर एक टाइम पर आज है काफी सालों पहले चाइना में ऐसी वीडियो सामने आती थी, मगर यूएसए में ऐसा हो जाना एक बहुत ज़्यादा शॉकिंग बात है। यहाँ पे आप देख पाएंगे दुनिया भर में इस पे आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं। एक पूरा bridge collapse कर गया जब एक कार्गो शिप ने, एक सिंगापुर की कार्गो शिप ने इसे डायरेक्टली हिट किया। आई मीन जो वीडियो है इसकी ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इट इज अनरियल। ढाई किलोमीटर का ब्रिज देखते ही देखते टूट गया एक शिप की वजह से। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे ये यूएसए का एक बहुत ही फेमस ब्रिज है baltimore में, और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये सिंगापुर की एक कार्गो शिप है दिल्ली के नाम से। ये कार्गो शिप इस ब्रिज के एक पिलर को टकराने वाली है और यहाँ पे आप देखोगे जैसे ही ये टक्कर होती है ये पूरा जो ब्रिज है ये कोलैप्स करना स्टार्ट कर देगा। That's it, gone. वो शिप जो है वो भी डिस्ट्रॉय हो चुकी है, कार्गो शिप थी। This is shocking, this is very shocking. मैं कई बार देखता रहा आज के समय। वैसे मैं आपको ये बता दूं, ट्विटर पे इंडियंस के अगेंस्ट जो रेसिज्म है ना वो मैं देखता हूँ, मैं मेरा मन नहीं करता ट्विटर यूज़ करने का, मैं जाता नहीं हूँ यहाँ पे। बहुत ज़्यादा रेसिज्म होता है इंडियंस के अगेंस्ट। और अ, बीच में कुछ वीडियो सामने आई थी कि बिहार के एक ब्रिज का एक पार्ट टूट गया है, उसको लेकर काफ़ी रेसिस्ट कमेंट्स लोग कर रहे थे। बट मैं एटलीस्ट यहाँ पर देख रहा हूँ कि कई इंडियंस कंडोलेंसेस दे रहे हैं यूएस को कि देखिए ब्रिज है, अनफॉर्चुनेटली इंफ्रास्ट्रक्चर क्रम्बल करता है, ऐसे इवेंट्स होते हैं। uh, हम लोग you know USA को थर्ड वर्ल्ड या फिर कोई एक फेल्ड कंट्री नहीं कह रहे, बट uh, बहुत ज़्यादा शॉकिंग है कि यूएस जो खुद को एक सुपर पावर कहता है वहाँ पे ऐसा एक इवेंट हो जाता है कि एक कार्गो शिप बिल्कुल ब्रिज का जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर है इसको डिस्ट्रॉय कर देती है। और ये ब्रिज भी ऐसा नहीं है कि छोटा सा ब्रिज है, it is a massive bridge. मैं एक बार आपको वर्ल्ड मैप पे दिखाता हूँ ये ब्रिज, मगर उससे पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी आप सब लोगों के लिए। आज आखिरी दिन है सेल का, और अगर आप सोच रहे हैं वेट आप वीडियो के बीच में ऐड करने वाले हो, हाँ एनीवे, सो आज आखिरी दिन है होली सेल का। आज रात मध्य रात्रि को ये सेल खत्म हो जाएगी, तो प्राइसेस अभी गिरे हुए हैं, आप कोर्सेज परचेज कर सकते हैं study iq के। सिंपली जाइए कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा। आप यूपीएससी का कोर्स या फिर वेरियस और कोर्सेज जो अवेलेबल हैं study iq की वेबसाइट पे, ये आप परचेज कर सकते हैं। जो यूपीएससी कोर्स है by the way this is very special, क्योंकि यहाँ पे प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक study iq आपका साथ देगा, आपका प्रीलिम्स क्लियर होता है, आपको दिल्ली बुलाया जाएगा, आप दिल्ली में रहेंगे, study iq आपके अकोमोडेशन का खर्चा उठाएगा, आपको इंटरव्यू में भी हेल्प की जाएगी, आपको वन टू वन मेंटरशिप दी जाएगी, आंसर राइटिंग प्रोग्राम होंगे, लाइव क्लासेस, ये सब आपको मिलेगा। और जो कोर्स का यहाँ पे प्राइस आपको दिख रहा है ना कि तीस महीने के लिए आपको पे करने होंगे चौंतीस हज़ार, ये कभी भी पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पे कोड यूज़ करिए P ten and the prices will start falling. Maximum discount यहाँ पे आपको मिलेगा by using the code P D ten. So use the code and save money. Alright, so यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत। और अगर हम जो रीसेंट ब्रिज की जो हम बात कर रहे थे, फ्रांसिस स्कॉट ब्रिज, इसको देखें तो ये आपको मिलेगा यूएसए में। यहाँ पर आप देख पाओगे ना, ये यूएसए है इधर, ठीक है, नीचे यहाँ पे फ्लोरिडा हो गया, यहाँ पे ऊपर आपको न्यूयॉर्क मिल जाएगा। और अगर मैं जूम इन करूँ यहाँ पे baltimore की तरफ तो यहाँ पे आप देख पाओगे लिटरली सैटेलाइट से दिखता है ये bridge. It's a huge bridge. यहाँ पे आप देख पाएंगे ये वो ब्रिज है जो अब नहीं रहा।
Want to know what the bang was? Ship hit the Key Bridge, sinking. The bridge is gone. Holy hell.
और एज ऑफ नाउ देखिए मृतकों का आंकड़ा हमें पता नहीं है, बट बताया जा रहा है कि ये एक मास कैजुअलिटी इवेंट हो सकता है। कई लोगों की जान यहाँ पर गई है, कई गाड़ियां हैं जो बिल्कुल नदी में बह चुकी हैं। अभी इस वक्त यूएसए को कुछ आइडिया नहीं है कि ये सब हुआ भी कैसे। एक कार्गो कंटेनर का जो भी यहाँ पर कैप्टन था, शिप को जो भी लीड कर रहा था, वो इतना अंधा कैसे हो सकता है कि सीधा ब्रिज का जो मेन आप पिलर है वहां पे ये दे मारे अपनी कार्गो शिप। मैंने ये ऐसा कभी देखा नहीं है। यूजुअली ये तब होता है जब ब्रिज के आसपास निकलने का रास्ता बहुत कम है, बट ये एक बहुत ज़्यादा ह्यूज ब्रिज था, कार्गो शिप आराम से निकल सकती थी। यहाँ पे आप देख पाएंगे there was plenty of area, मगर बहुत अजीब है कि सीधा कार्गो शिप ने ब्रिज को डिस्ट्रॉय ही कर दिया। ना अब क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये आएगा कि जो ये वीडियो है ये दुनिया भर में सर्कुलेट होगी, इससे यूएसए की जो इमेज है ये कैसे इंपैक्ट होने वाली है। मैं आपको ये बता दूं, पिछले कई सालों से, मैं आई मीन ईजिली यहाँ पे कह सकता हूँ पिछले सात आठ सालों से ना लगातार इस बात को लेकर यूएसए में चर्चा हो रही है कि इनका इंफ्रास्ट्रक्चर बिखर रहा है। American infrastructure is falling apart. एक टाइम पर नाइनटीन सेवेंटीज एटीज़ के टाइम में इन्होंने जो इंफ्रास्ट्रक्चर, जो बिल्डिंग्स, जो ब्रिजेस बना लिए थे, वही आज के समय इनको सपोर्ट कर रहे हैं। नए ब्रिजेस या पुराने ब्रिजेस की जो रिपेयर इनको करनी थी, जो इनको एक्सप्रेसवे बनाने थे, उसमें इनकी इन्वेस्टमेंट अब उतनी नहीं रही जितनी एक टाइम पे हुआ करती थी। आप इसके बारे में एक बेसिक गूगल सर्च करोगे ना, आपको इतने सारे आर्टिकल्स मिलेंगे, इतनी सारी रिपोर्ट्स मिलेगी जहां पर लिटरली ये बात लिखी है कि US infrastructure is falling apart. Pictures यहाँ पर दिखाई जाएगी। यूएसए में ही इस पर रिपोर्ट पब्लिश हुई है, गेट्स ए सी माइनस, क्योंकि यूएसए में देखिए प्रॉब्लम सिंपली यही है, ये लोग दूसरे देशों की फंडिंग ज़्यादा कर रहे हैं, वॉर्स की फंडिंग ज़्यादा कर रहे हैं, अपनी जो डिफेंस कंपनीज हैं उनकी फंडिंग ज़्यादा कर रहे हैं। अपने देश में इनको जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करना चाहिए, जो स्कूल बनाने चाहिए, उस पर इनका ध्यान इतना है नहीं। आई मीन लिटरली आप देखो यूक्रेन वॉर में हुआ क्या है, यूएसए ने अपना सारा जो डिफेंस इक्विपमेंट है ये भेज दिया यूक्रेन को, बहुत सारा डिफेंस इक्विपमेंट भेज दिया। अब ऑब्वियसली इनको नया डिफेंस इक्विपमेंट चाहिए, तो उसमें क्या होगा कि वो सरकारी पैसा जो एक बार को अमेरिका में ही खर्च होना चाहिए था वो चला गया लॉकहीड मार्टिन के पास, वो चला गया बोइंग के पास। अब वो डिफेंस कंपनीज यूएसए के लिए नया डिफेंस इक्विपमेंट बनाएंगी ना। एक बार को आप कह सकते हैं इससे देखो इकोनॉमी को बूम मिलता है, जॉब्स बनती है। डिफेंस सेक्टर में इतनी जॉब्स नहीं बनती। आपको जॉब्स बनानी है तो जो इंडिया कर रहा है आज के समय, रैपिड रेट पर आप बनाओ सड़कें, आप बनाओ एक्सप्रेसवेज, आप बनाओ कॉरिडोर्स, उससे जॉब्स भी बनेगी और धीरे धीरे आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ये भी इंप्रूव होगा। और अभी आने वाले अमेरिकन इलेक्शंस में इंफ्रास्ट्रक्चर एक मेजर इशू बनने वाला है, क्योंकि बाइडन का देखिए एक बहुत ही ज़रा स्ट्रॉन्ग पॉइंट ये था, ये बार बार कहते रहे कि इनके अंडर अमेरिकन इंफ्रास्ट्रक्चर डेकेड आने वाला है, अमेरिका बहुत सारा पैसा खर्चेगा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग में। ये कह रहे थे, बाइडन का ये कहना था कि ट्रंप ने उतना काम नहीं किया फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर जितना बाइडन ने किया है। बट जो ये इंसिडेंट सामने हुआ है, ट्रंप डेफिनेटली इसको यूज़ करेंगे बाइडन को अटैक करने के लिए, अमेरिकन पब्लिक को ये बताने के लिए कि देखिए अमेरिका किस तरीके से काम कर रहा है, हमारे ब्रिजेस कोलैप्स कर रहे हैं, we have to do something. तो बिल्कुल इस इवेंट का इम्पैक्ट आप अमेरिकन इलेक्शंस में भी देखोगे। और यूएस इलेक्शन से रिलेटेड और कुछ सामने डेवलपमेंट्स आती हैं तो बाद में मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। For the time being, this is the end of this video. Thank you for listening, and as I always say, may the gods watch over you.